Welcome to NH Kitchen आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही सिंपल और यामी रेसिपी आपने भाजी पूरी तो बहुत बार खाई होगी बट आपने हमेशा ही सोचा होगा हम इसे बनाते कैसे हैं तो आज हम सीखेंगे भाजी पूरी बनाते कैसे हैं ये बहुत सिंपल सी रेसिपी है भाजी पूरी बनाने के लिए में चाहिए मेती धाना अखी सौफ, कलॉनजी, राई, अखाजीरा, तेस पत्ता अखी लाल मिर्ची, हल्दी पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर और नमक सबसे पहले हमें तेल गरम करना है और सारे अखे मसाले, तेस पत्ता और अखी लाल मिर्च को उसमें डाल देना है और उसे दो मिनिट तक फ्राई कर लेना है ये पाँच मसालों को मेथी, सौफ, राई, जीरा और कलॉनजी को पच फूरण भी बोलते हैं इससे बहुत ही अच्छा फ्रेवर आता है इसलिए हम कोई भी भाज़े में इसे डाल सकते हैं दो मिनिट हो जाए जब अच्छे से सारे मसालों का अरोमा हमारे तेन में आ जाएगा उसके बाद हम इसमें आलू डाल देंगे और इसे तीन-चार मिनिट तक फ्राई करने देंगे अब हम इसमें आलू डालेंगे हमें आलू को बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है सिर्फ इसे थोड़ा सा फ्राई कर लेना है 3-4 मिनट तक जब आलू अच्छे से फ्राई हो जाएंगे इसके बाद हम इसमें कटा हुआ टामाटर डाल देंगे और इसे भी 2-3 मिनट तक सॉफ्ट होने तक फ्राई करेंगे इसके बाद हम इसमें हमारा हल्दी और लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे लाल मिर्ची पाउडर हमें इसमें बहुत कम डालना है वरना हमारी भाजी रेड कलर की नहीं करना है अब पानी डाल देंगे हम इसमें और इसे 2-3 सीटी आने तक अच्छे से गला लेना है और फिर हमारी भाजी रेडी हो जाएगी यह भाजी हम पूरी के साथ भी सर्फ कर सकते हैं नहीं तो आप इसे रोटी के साथ भी सर्फ कर सकते हैं भाजी की कंसिस्टेंसी आप अपने according सेट कर सकते हैं आपको अगर इससे जशादर DRY चाए हो आप DRY कर सकते हैं बठी भाजी थोड़ी ग्रेवी वाली अच्छी लगती है मैं आशा करते हूँ आपको हमारी recipe पसंद आई है अगर आपको आपको हमारी recipe पसंद आई है So please do like, share, comment and subscribe to our YouTube channel NHKitchen. Thank you.